ये है टाटा इंडिगो cr4 का क्लच प्लेट चेंज कर रहे हैं। ये क्लच प्लेट जो है आपको साढ़े तीन से चार हज़ार के बीच आ जाता है, जो टाटा इंडिगो cr4 का है। ये हम लोग पुराना वाला निकाल चुके हैं और नया वाला क्लच प्लेट फिटिंग कर रहे हैं। ये मिस्त्री लगे हुए हैं और ये गाड़ी जो है 2011 मॉडल का है। इसमें फिटिंग करते हुए आप देख रहे हैं ये नया क्लच प्लेट है। पुराने वाले क्लच प्लेट जल गया था। जलने का कारण ये है कि हम लोग जो है क्लच प्लेट को हल्का सा भी प्रेस किए हुए रहते हैं तो वो संपर्क में बना हुआ रहता है, वो जो है इंगेज हो जाता है और डिसइंगेज होता है। इसका काम ही है कि इंजन का पावर को इंगेज करना और डिसइंगेज करना। हम लोग जो है डिसइंगेज करके हम लोग गियर को लगाते हैं, फिर इंगेज कर देते हैं, तब वो गियर शाफ्ट चक्का की तरफ जो है एनर्जी को, पावर को ट्रांसमिट करता है। तो हम लोग को क्लच प्लेट को टच किए हुए नहीं रहना चाहिए, क्योंकि उसका कांटेक्ट जो है पूरी तरह से नहीं रहता है, जिसके कारण से क्लच प्लेट जल जाता है। यानी कि हल्का जो है फ्रैक्शन टाइप का रहता है, जिससे पकड़ मजबूत नहीं बनता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्लच प्लेट फिटिंग करते हुए, जो कि आपको अच्छी तरह से दिखाई दे रहा होगा, कुछ ही समय के बाद ये क्लच प्लेट फिटिंग हो जाएगा। इसमें जो है फ्लाईव्हील आपको पीछे की ओर दिखाई दे रहा होगा। ये फ्लाईव्हील पीछे की ओर होता है और उससे आगे की ओर, मतलब उससे पीछे की ओर जो है इंजन है। और इधर आपका गियर शाफ्ट जो है नीचे उतार चुके हैं, नीचे गियर जो है बॉक्स उतर चुका है और ये रखा हुआ है। जैसे ही हम लोग क्लच प्लेट को डालेंगे उसके बाद गियर को डालेंगे, गियर के बाद जो है हम लोग का ये चक्का वाला एनर्जी को डाल देंगे, यानी चक्का में चला जाएगा फोर्स। तो ये कुछ ही समय में फिटिंग होने वाला है। आप इसे देखें किस प्रकार से क्लच प्लेट फिटिंग हो रहा है। इसी पे जो है फोर्स पड़ता है, वो जो आपको धागे धागे सा दिखाई दे रहा है उसी पे जो है क्या होता है, हम लोग इंगेज और डिसइंगेज करते हैं। यहाँ बारीकी से जो है मिस्त्री से फिट कर रहे हैं। आप लोग जितने भी ऑटोमोबाइल वाले हैं, मैकेनिकल वाले हैं, ये सब वीडियो देखकर आप जान सकते हैं किस प्रकार से जो है क्लच प्लेट फिटिंग होता है।
ये जो है गियर से पहले यानी इंजन से सीधे फ्लाईव्हील में जब आता है, फ्लाईव्हील के बाद क्लच, क्लच से होते गियर शाफ्ट और गियर शाफ्ट से फिर हम लोग चक्का की ओर। ये जो आप देख रहे हैं ये जो है गियर शाफ्ट है, इसी में गियर मैकेनिज्म लगे होते हैं, जो आपको उधर दिखाया गया उसी में गियर मैकेनिज्म लगे हुए रहते हैं। उसी में एक दो तीन चार पाँच गियर तथा रिवर्स गियर होते हैं। उससे पहले जो है क्लच प्लेट लगता है। यह है आपको गाड़ी टाटा इंडिगो cr4। ये जो है इंडिगो का सबसे टॉप मॉडल है, जिसका क्लच प्लेट चेंजिंग हो रहा है। तो ड्राइव करने वाले ड्राइवर बंधुओं से निवेदन है कि वो जब भी गाड़ी चलाएं तो बिना कारण का क्लच को ना दबाएं, जिससे कि उसका कांटेक्ट जो है बना हुआ मजबूती से रहे। क्योंकि जब हम लोग क्लच प्लेट प्रेस करते हैं तो वो डिसइंगेज होता है और वो पूरी तरह से ना इंगेज रहता है ना डिसइंगेज, जिसके कारण से क्लच प्लेट ज़्यादा मार खाता है। आप लोग यहाँ देख भी रहे होंगे कि एक छोटी सी गलती के कारण क्लच प्लेट मार खा जाता है, जिसके कारण इसको फिटिंग करने में काफ़ी मेहनत करना पड़ता है, जिसके कारण फिटिंग चार्ज भी इसका जो है दो से तीन हज़ार चार हज़ार तक लग जाता है। तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि क्लच प्लेट किस प्रकार से चेंज करते हैं।